Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, कल का ब्लॉग जहाँ से ख़त्म किया था वहीं से ब्लॉग की फिर से शुरुआत कर दी है। तो इधर आप सभी से हम मिले हैं शाम के लगभग साढ़े पाँच बजे के टाइम। तो यहाँ पर सभी लोग बैठे हुए हैं और साथ साथ में मूंगफली भी फोड़ रहे हैं, क्योंकि मूंगफली बीज के लिए निकाली जा रही है। और एक तरफ खुदाई होगी मूंगफली की, दूसरी तरफ दोबारा से बुवाई हो जाएगी। तो यहाँ पर सभी लोग बैठे हुए हैं, साथ साथ में बातें भी कर रहे हैं और साथ साथ में हमारे काम भी हो रहे हैं। और इतने टाइम मौसम भी अच्छा है, बादल भी एकदम से हट गए हैं, बादल बिल्कुल भी नहीं है, हल्के से सफ़ेद सफ़ेद बादल छाए हुए हैं। तो ये जो सफ़ेद सफ़ेद बादल हैं, ये वाले बादल आरोही को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं देखने में। तो आरोही बहुत ज़्यादा खुश थी बादलों को देखकर और एकदम से मौसम साफ़ हो गया है, इतने टाइम बादल बिल्कुल भी छाए नहीं हैं। और बैठे बैठे हम बहुत ज़्यादा थक गए थे, तो मैंने कहा थोड़ा सा लेट कर आराम कर लेते हैं। तो यहीं पर हम और आरोही लेट गए हैं और लेट कर बादल देख रहे हैं कि कितने प्यारे लग रहे हैं बादल। एकदम से नीला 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 आसमान है और बहुत ही अच्छा लग रहा है इतने टाइम। तो सभी लोग यहाँ पर हम लोग बैठे हुए थे और उसके बाद में अभी बनाना है खाना। तो खाना हम लोग थोड़ा बहुत सुबह की तरह यहाँ पर भी बना लेंगे, सब्जी यहीं पर बना लेंगे और रोटियाँ घर पर सेंक लेंगे, तो थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा खाना। और उसके बाद में आप सभी से हम मिले हैं सुबह के टाइम। तो आज है एक जुलाई और दिन है मंगलवार का और बिल्कुल सुबह सुबह का समय हो रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले घर की साफ़ सफाई करेंगे और उसके बाद में जो भी काम है वो हम बाद में करेंगे। जो सफाई के काम है वो सबसे पहले सुबह सुबह रहते हैं, तो सबसे पहले हम साफ़ सफाई के ही काम कर लेंगे। और यहाँ पर घर में झाड़ू लगा देते हैं अच्छे से और सभी लोग उठ भी चुके हैं क्योंकि जल्दी से ही सभी लोग उठ गए हैं। इन दिनों में दो तीन दिन से बहुत ज़्यादा काम हो गए हैं, तो काम की वजह से जल्दी से उठ जाते हैं, तो हमारे काम भी जल्दी से हो जाते हैं, ज़्यादा गर्मी नहीं हो पाती है। दोपहरी तक हम लोग सारे काम ख़त्म कर लेते हैं। तो आज भी बहुत सारे काम हैं लिपाई पुताई के और थोड़ी बहुत साफ़ सफाई भी करनी है, कपड़े वपड़े भी धुलने हैं। तो आज भी हम लोग सुबह से ही लग गए थे साफ़ सफाई करने में। तो यहाँ पर झाड़ू तो लग चुकी है, बाहर मैंने कूड़ा डाल दिया है और बुआ भी आ चुकी हैं, तो अभी भरकर कूड़ा पीछे वाले घर में ले ले गए थे और फिर बगिया को बुआ ले जाएंगी। और आज हमें रसोई की पुताई भी करनी है क्योंकि रसोई की हालत तो आप सभी देख ही रहे हैं, बारिश की वजह से रसोई की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। तो धीरे धीरे यहाँ की भी साफ़ सफाई हम कर देंगे। और बारिश तो नहीं हो रही है, जब होगी बारिश तब देखा जाएगा, तब तक के लिए हम यहाँ पर पुताई कर देंगे। और शाम के टाइम हो सकता है कि लिपाई भी कर दें, लेकिन तब तक के लिए हम यहाँ पर बस मिट्टी से पुताई कर देंगे।
और सबसे पहले तो जो राख यहाँ पर रखी हुई थी चूल्हे में, वो मैंने का कर देते हैं टीपे में। और अब की बार काफ़ी दिनों से हम लोग टीपे में ही राख करते हैं, क्योंकि बरोसी अभी भी मैंने यहाँ पर रख नहीं पाई है। और कंडा लकड़ी मैंने रख दिया है इधर साइड में, इधर से मैंने का पुताई करके फिर से दोबारा से कंडा लकड़ी यहीं पर चूल्हे के पास में डाल देंगे। और तब तक थोड़ी सी हल सूख भी जाएगी पुताई हमारी। और यहाँ पर हमें आधी रसोई में पुताई करनी है, इधर साइड की हम छोड़ देंगे, जो सामने सामने की रसोई है उसी में हम पुताई कर देंगे, क्योंकि बुआ इतने टाइम यहाँ पर बोल रही थी कि हल्की हल्की पुताई करना, नहीं तो बारिश वारिश हो जाएगी, फिर बेकार में जाएगी पुताई। तो मैंने कहा चलो ठीक है, तो थोड़ी सी ही पुताई करेंगे, जब हम लिपाई करेंगे तब पूरे में लिपाई कर देंगे। और वैसे अगर पूरे में पुताई हो जाती तो ज़्यादा अच्छा रहता, क्योंकि जब पुताई हो जाती है उसके बाद में लिपाई बहुत ही अच्छे से बनती है। और यहाँ पर कल मैंने थोड़ी सी मिट्टी भी लगाई है, वो भी आप सभी के साथ में शेयर किया था। तो मिट्टी भी हमारी अच्छे से सूख चुकी है, क्योंकि थुमरिया में इतनी ज़्यादा मिट्टी निकल रही थी सूखी वाली, और अब लगा दी है तो एकदम से मिट्टी चपक गई है, तो अब निकलने का डर भी नहीं है और अच्छे से थुमरिया भी हमारी पक्की हो गई है, तो अब गिरेगी भी नहीं इतनी जल्दी से। वैसे तो ऐसा लग रहा था कि गिर जाएगी अगर आंधी उंधी आएगी। तो यहाँ पर मिट्टी भी हमारी अच्छे से जो कल लगाई थी वो सूख चुकी है। और सुबह सुबह ही हम लग गए थे पुताई करने में, क्योंकि मैंने कहा अभी कर देते हैं, फिर नहा लो, फिर पुताई उताई कर तो दो, लेकिन वो बात नहीं रहती है, कपड़े वपड़े बहुत जल्दी से गंदे हो जाते हैं। वैसे तो ज़्यादातर हम जब जब हमको टाइम मिल जाता है, सुबह मिल जाता है तो सुबह कर देते हैं पुताई, या फिर नहाने के बाद भी कर देते हैं। ये नहीं है कि नहाने के बाद में ना करें, जब भी जैसे टाइम मिल जाता है तब हम कर देते हैं। तो यहाँ पर आज मैंने कहा सुबह सुबह ही कर देते हैं पुताई। और एक दिन और मैंने पुताई की थी, तब भी मैंने सुबह सुबह ही यहाँ पर की थी। तो इतने में ही हम पुताई करेंगे, पूरे में बिल्कुल इधर तक नहीं करेंगे, थोड़ी सी जगह मैंने यहाँ पर छोड़ दी है, बस इतने में पुताई करके उसके बाद में नहाएंगे और खाना भी बनाना है, क्योंकि टाइम भी हो रहा था। और पुताई उताई करने में, लिपाई करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। और घर में भी लिपाई पाई करनी है तो वो भी काम अभी देखने हैं, सफाई भी थोड़ी सी करनी है। तो घर में तो लिपाई हमारी ननद जी ने की थी, वो भी आप सभी के साथ में आगे ब्लॉग में शेयर करेंगे। तो यही सारी तैयारियां हमारे यहाँ चल रही हैं। एक तरफ काम भी हो रहे हैं, काम की भी बहुत ज़्यादा जल्दी है, क्योंकि पापा कल भी बोल रहे थे और आज भी बोल रहे थे कि जो मूंगफली फोड़नी है वो जल्दी से दो चार दिन में सारी मूंगफली फोड़ दो और वो बुवाई हो जाएगी जल्दी से। और जो खड़ी है मूंगफली वो बाद में खोदी जाएगी, पहले बुवाई हो जाएगी जो खेत हमारे खाली पड़े हैं, क्योंकि बारिश हो गई है तो खेत बहुत ही अच्छे से बन गए हैं।
और यहाँ पर मैंने रख दी थी थोड़ी सी चाय, क्योंकि जो बनी थी वो ख़त्म हो गई थी, तो आरोही और आरोही के पापा के लिए दोबारा से मैंने चाय बनाई है। और खाना थोड़ा सा हमारा बन चुका है, थोड़ा भी बनना बाकी है। तो एक सब्ज़ी तुरई की बन चुकी है। और यहाँ पर अब बुआ बनाएंगी मीठी वाली अमिया, जो कि मीठे वाले आम। तो ये वाले हमारे यहाँ पापा और आरोही को बहुत ज़्यादा पसंद हैं, बुआ भी पसंद करती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो पसंद हैं वो हैं पापा को और आरोही को। तो कल पापा बाज़ार से लेकर आए थे ये आम, और आम भी बहुत ज़्यादा मीठे हैं। तो बुआ ने कहा चलो इनको हम छौंक देंगे। और अक्सर कर बुआ ही ये वाले आम बनाती हैं। बुआ के जो बने हुए हाथ के आम होते हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इसमें मसाले थोड़े से ही डाले हैं, ज़्यादा मसाले कुछ नहीं डाले हैं। इसमें जीरा, धनिया, सौंफ और, और जो होती है ना कि राई, चाहे पीली वाली डालो या फिर काली वाली, तो कोई भी हो वो डाल सकते हो इसमें। और राई तो ज़रूर ही पड़ती है, राई पड़ जाती है तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो बुआ ने छौंक दी है सब्जी, सब्जी नहीं मीठे वाले आम छौंक दिए हैं, और चीनी डाल दी थी थोड़ी सी और थोड़ा सा नमक। और इधर अभी हमारी मूंगफली रखी है फोड़ने के लिए, तो इतनी सारी फूट चुकी है, लेकिन और भी बहुत सारी अभी फोड़नी है। और नंदद जी हमारी खाना खा रही हैं क्योंकि उनको भूख लग गई थी, काफ़ी टाइम हो गया। चावल हमारे बन चुके हैं, बना दिए हैं मैंने, अभी रोटियां सेंकनी बाकी हैं। तो पहले हम लोग सोच रहे थे कि चूल्हे पर ही रोटियां सेंक लेंगे, फिर मैंने कहा चलो गैस पर ही सेंक लेते हैं। और यहाँ पर ये तुरई की सब्ज़ी बनी है और आप सभी को दिखाते हैं। हमारे शायद आम भी जो मीठे वाले आम बनाए हैं वो भी बन चुके हैं, बस अभी आप सभी को दिखाते हैं। यहीं पर हम उठा कर ले आए हैं। और आज थोड़ा सा कलर अच्छा नहीं आया था, थोड़ी सी हल्दी जो थी बुआ ने कम डाली है, तो इसी वजह से थोड़ी सी हल्दी कम लग रही है। वैसे इसका कलर एकदम से महरूम महरूम आता है, बहुत ही दिखने में अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये वाले आम। आप सभी ने देखा होगा, बहुत सारे लोग ऐसे वाले आम बनाते हैं। और यहाँ पर हमारी ननद जी ने शुरू कर दी है लिपाई। तो हमारी ननद जी जो लिपाई करती हैं बहुत ही अच्छी लिपाई करती हैं। आप सभी देख सकते हैं कितनी अच्छी लिपाई कर रही हैं, एकदम से झुकिया बहुत ही अच्छे से बना रही हैं। तो इस तरीके से हम हमारी लिपाई नहीं बनती है जैसे कि हमारी ननद जी की लिपाई बनती है। और बहुत ही अच्छे से आप सभी को आज मैंने कहा पास से दिखा देते हैं। तो आज मैं मैंने जो है ना कि ब्लॉग बनाया है यहाँ पर नंदद जी का। और वैसे आप सभी कमेंट करते हो कि आप पास से लिपाई नहीं दिखाती हो, तो इसी वजह से हम नहीं दिखा पाते हैं। जब कोई इस तरीके से हमारा ब्लॉग बना दे तो बिल्कुल पास से लिपाई दिख जाए। तो आज आप सभी को मैंने कहा पास से दिखा देते हैं, हमारी ननद जी लिपाई कर रही हैं और हमें अभी बहुत सारे काम करने थे, बर्तन वर्तन धुलने थे और कपड़े वपड़े भी अभी थोड़े बहुत धुलने हैं। तो मैंने कहा चलो, तब तक ननद जी ने कहा कि हम यहाँ की लिपाई कर देंगे और थोड़ी सी हल्की सी धूप भी निकल आई थी तो उन्होंने कहा कि तब तक सूख जाएगी और जब तक हमें टाइम मिलेगा पता नहीं कितने टाइम बारिश होने लगे, क्योंकि बादल तो छाए ही रहते हैं, कभी बादल आ जाते हैं, कभी धूप निकल आती है। और यहाँ पर पूरे में हमारी ननद जी ने लिपाई की थी। यहाँ की हो जाए उसके बाद में बरामदे में फिर करेंगी लिपाई और कमरे में नहीं की थी क्योंकि कमरे के लिए गोबर ही नहीं बचा था, थोड़ा सा ही गोबर यहीं के लिए बनाया था। और बाहर भी यार लिपाई नहीं की थी हम लोगों ने, क्योंकि लिपाई जो है ना कि बाहर इस वजह से नहीं की थी कि अगर थोड़ी बहुत अगर बारिश हो जाएगी फिर लिपाई पूरी की पूरी ख़राब हो जाएगी। तो अंदर अंदर ही लिपाई जहाँ पर करनी है वहाँ पर मैंने कहा अंदर ही कर दो, बाहर कलल कर देंगे तो अच्छे से जो है ना कि सूख भी जाएगी। अगर बारिश खुलेगी तब करेंगे, नहीं तो फिर नहीं करेंगे। और यहाँ पर अभी अंदर बरामदे में हमारी ननद जी लिपाई कर रही हैं और इतनी अच्छी लिपाई कर रही हैं, एकदम से झुकिया बहुत ही अच्छी बन रही हैं। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करें। और उसके बाद में हम यहाँ पर आए थे बगिया को कपड़े धुलने के लिए, जैसे कि आप सभी को बताया था कि थोड़े बहुत कपड़े भी आज भी हमें धुलने हैं, तो आज भी थोड़े से पर्दे निकाल कर लाए हैं। थोड़े थोड़े करके मैंने कपड़े सारे धुले हैं, क्योंकि थोड़े कपड़े मैंने कल धुल लिए थे और जो बाकी के कपड़े बचे हैं वो मैंने कहा आज धुल लेते हैं। वैसे तो बहुत सारे इकट्ठा हो गए थे कपड़े, लेकिन मैंने कहा आधे आधे करके धुल लेंगे तो आराम रहेगी। और एक साथ में धुलने में पानी की भी दिक्कत होती है। वैसे तो आज पानी की दिक्कत नहीं हुई थी क्योंकि हम चले आए थे दीदी के यहाँ बगिया को, और यहाँ पर दीदी की लगी हुई है समर, तो यहाँ पर पानी की दिक्कत नहीं होती है और नल भी बहुत ही अच्छे से पानी देता है। तो यहाँ पर फिर मैंने कहा आज धुल लेते हैं तो थोड़ी सी जल्दी हो जाएगी और मेहनत भी कम लगेगी। तो बस मैंने सारे कपड़े यहीं पर धुल लिए थे। आरोही भी इतने टाइम यहीं पर थी और हमारी ननद जी भी आई हुई थी कपड़े वपड़े धुलने के लिए, तो मैंने कहा चलो यहीं पर हम भी धुल लेते हैं। वैसे अकेले की वजह से हम यहाँ पर नहीं आते हैं, बंदर भी रास्ते में कभी-कभी मिल जाते हैं। तो ननद जी थी तो मैंने कहा चलो धुल लेते हैं। और दीदी की बिटिया भी थी, बड़ी अम्मा थी यहाँ पर। वैसे तो बड़ी अम्मा तो हमारी यहीं पर रहती हैं, आप सभी को कई बार मैंने दिखाया है ब्लॉग में। तो बड़ी अम्मा चौबीस घंटे यहीं पर रहती हैं, दिन में तो घर पर चली जाती हैं, और रात के समय में भी यहीं पर रहते हैं। तो यहाँ पर बस हमारे कपड़े सारे खींच चुके हैं और सारे कपड़े अच्छे से दो चार बार पानी में धुल लेते हैं। तो थोड़ी सी जल्दी हो गई थी, पानी की यहाँ पर दिक्कत नहीं हो रही है। तो कपड़े सारे हमारे जल्दी से धुल गए थे और आज बिल्कुल हल्की सी धूप निकली है, तेज़ नहीं है, हल्की हल्की धूप निकली हुई है। तो धुलकर फिर सारे कपड़े हम पीछे वाले घर में फैला देंगे और अभी बाकी के काम जो भी हैं वो हम फिर धीरे धीरे करेंगे, थोड़े से बाद में भी कर लेंगे, थोड़े से अभी कर लेंगे। और उससे पहले मैंने कहा जो लिपाई थोड़ी सी करनी है वो हम कर लेते हैं। यहाँ पर करनी है लिपाई, जो मशीन वाला ये छप्पर है वहाँ पर, जहाँ पर हमारा चारा आरा खंदा जाता है। तो वैसे तो बुआ ने सुबह के टाइम यहाँ पर पुताई की है, लेकिन इतने टाइम मैंने कहा हम लिपाई कर देते हैं। बुआ मूंगफली फोड़ रही थी और हम बहुत ही कम मूंगफली फोड़ पाते हैं। जब सभी लोग यहाँ पर फोड़ते हैं बैठकर तो जब हमें टाइम मिल जाता है तो फोड़ देते हैं, नहीं तो फिर बुआ लगी रहती हैं पूरा दिन मूंगफली फोड़ने में, तो उनको टाइम नहीं है क्योंकि लिपाई पाई करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है। तो मैंने कहा चलो हम लिपाई तब तक कर देते हैं। अभी थोड़ा सा टाइम भी था और इतने टाइम थोड़ा सा ठंडा मौसम हो गया है, बादल छा गए हैं, पूरे में बादल छाए हुए हैं। ऐसा लग रहा था कि बहुत तेज़ बारिश होगी, लेकिन बहुत ही हल्की सी बारिश हुई थी।
और ज़्यादा तेज़ बारिश नहीं हुई वो भी अच्छा है, नहीं तो फिर हमारी पूरी लिपाई ख़राब हो जाती, क्योंकि थोड़ी सी लिपाई मैंने रसोई में भी की थी और रसोई में अभी इतने अच्छे से छप्पर नहीं बन पाया है कि लिपाई कर दो, हमारी लिपाई अच्छे से बनी रहे। जब भी ज़्यादा तेज़ बारिश होगी तो पूरा छप्पर अभी भी टपक रहा है, क्योंकि उस दिन वैसे पापा और आरोही के पापा ने संभाला तो है, लेकिन फिर भी इतने अच्छे से नहीं हो पाया है। तो थोड़ी सी मैंने जो लिपाई रसोई में की थी वो आप सभी के साथ में अगले ब्लॉग में शेयर की है। यहाँ की बस लिपाई आप सभी के साथ में शेयर की है, क्योंकि आज लिपाई कुछ ज़्यादा ही की थी। हमारी ननद जी ने भी लिपाई की थी और मैंने भी आज पूरी लिपाई कर डाली थी। बस थोड़ी सी लिपाई बाकी है जो कि अभी टीन में बाकी है, तो वो वाली लिपाई हम किसी और दिन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर भी करनी थी लिपाई और घर में भी करनी थी। और कल तो बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा, तो कल हम लोग लिपाई बिल्कुल भी नहीं करेंगे, आज ही सारी लिपाई कर डाली है। तो यहाँ पर बस थोड़ी सी लिपाई बाकी रह गई है करने के लिए। और आज मैंने यहाँ पर गेरू भी नहीं मिलाया है, बस गोबर से ही लिपाई कर रहे हैं और थोड़ी सी मिट्टी मिलाई थी, क्योंकि अगर गेरू मिलाएंगे तो बारिश हो जाएगी, फिर लिपाई यहाँ की भी थोड़ी बहुत ख़राब हो जाती है। और गेरू जो है ना कि जब धूप निकल आएगी तभी हम गेरू से ज़्यादा लिपाई करते हैं। जब अच्छे से धूप निकलती है तो गेरू मिलाओ तो अच्छे से सूख भी जाती है लिपाई और ज़्यादा दिन तक चलती है। और इन दिनों में ज़्यादा दिन तक लिपाई नहीं चलती है। तो यहाँ पर बस कर देते हैं पूरे में लिपाई, फिर आप सभी को दिखाते हैं कि किस तरीके से पूरे में लिपाई की है। बहुत ही अच्छे से यहाँ पर भी लिपाई बन गई थी और झुकिया भी बहुत ही अच्छे से बन गई थी।
और इतने टाइम आप हम वॉइस कर रहे हैं तो लगभग रात का समय है, रात के बारह बज गए हैं, क्योंकि आप सभी के पास में कल हमें ब्लॉग भी पहुंचाना है तो काफ़ी टाइम हो गया था। और पंखा भी हमारा चल रहा है तो पंखे की आवाज़ आप सभी को सुनाई पड़ रही होगी। तो यहाँ पर बस थोड़ी सी लिपाई बाकी है और आप सभी को मौसम दिखाते हैं। आज का बहुत तेज़ बादल आ गए थे, लेकिन बादल फिर चले गए थे, बस हल्की सी बारिश हुई थी और मौसम थोड़ा सा ठंडा हो गया था। तो यहाँ पर हमारी पूरी लिपाई हो चुकी है और कमेंट में आप सभी ज़रूर बताना कि कैसी लग रही है लिपाई। और अभी गोबर तो बहुत सारा बचा है, तो ये गोबर हम रसोई में अभी लिपाई करेंगे। और आशा करते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप सभी को हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप।